वो रेस कैसे जीतेगा जब उसने रेस में पार्ट ही नहीं लिया? हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक aspirant की लाइफ कैसी होती है उसको शेयर करने वाला हूँ। वो कितना हार्डवर्क करते हैं वो सारी बातें, सारा रूटीन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये video मैंने रात के टाइम बनाई है क्योंकि लाइट गई भी थी, ठीक है, तो फ़ोन की फ्लैश लाइट से इस video को मैं शूट कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको अपने सारे नोट्स दिखाता हूँ जो भी मैंने बनाए। लोग हमें कहते रहते हैं कि आप लोग कुछ नहीं करते हो, एग्ज़ाम की तैयारी तो हर कोई कर लेता है, बट पास कुछ ही लोग कर पाते हैं। बट उन लोगों को पता नहीं है कि हम लोग कितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं, दिन रात एक करते हैं। लोगों का काम तो कहने का ही होता है, आप सभी को पता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको मैं अपने नोट्स दिखाना चाहता हूँ। ये मैंने मैथमेटिक्स के नोट्स बनाए क्योंकि मैं टीजीटी कमीशन की भी तैयारी कर रहा हूँ, ओके, और साथ ही में मैं यूपीएससी की तैयारी भी कर रहा हूँ, ओके। तो आप मेरे नोट्स देख पा रहे हो, मैंने बहुत सारे नोट्स बनाए, बहुत ज़्यादा नोट्स बनाए। बीएड वालों के लिए भी बनाए, टेट वालों के लिए भी बनाए। मैं खुद भी तैयारी कर रहा हूँ, मैं औरों को भी करवा रहा हूँ। औरों को तैयारी करवाने के लिए ही मैंने जो अपना youtube channel है उसको स्टार्ट किया है। मैंने कोई पैसे कमाने के एम से इसको स्टार्ट नहीं किया था, मैंने जस्ट स्टार्ट किया था कि जो अपनी नॉलेज है ना उसको शेयर करना चाहिए, कि जब तक हम लोग अलाइव है, ज़िंदा है, ठीक है, जी रहे हैं, तो जो नॉलेज है उसको शेयर करते रहना चाहिए कि हम किसी के काम तो आ ही सकते हैं, ओके। ये कुछ मोटिवेशनल लाइंस मैंने लिख रखी है अपने लिए। मुझे जो जो इम्पोर्टेंट लगता है वो सारा नोट करता रहता हूँ, चाहे वो रीजनिंग का हो गया, चाहे मैथमेटिक्स का हो गया, चाहे कोई नई ट्रिक होगी, जो कुछ भी मुझे लगता है कि मुझे नोट करना चाहिए मैं करता हूँ। ये मेरे टीजीटी कमीशन के लिए नोट्स हैं, इन्हीं नोट्स को पढ़ के मैंने जो अपना एच पी टेट है उसको क्लियर किया है, ठीक है, और जो सी टेट है उसको भी क्लियर किया है। मैंने कोई कोचिंग नहीं ली है, ओके। हम जो भी करते हैं अपनी मतलब सेल्फ स्टडी से करते हैं, और आगे भी जो भी करेंगे वो अपने सेल्फ स्टडी से ही करेंगे, ठीक है। तो मैं उन सभी जो मेरे फ्रेंड्स हैं, जो भी इस video को देख रहे हैं, जो बीएड वाले हैं, जो एक aspirant है, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए एक लाइन कि आप मेहनत करते रहो, ठीक है, फेलियर से मत डरो, मेहनत करते रहो, कभी ना कभी तो हमें सक्सेस ज़रूर मिलेगी, सभी को मिलेगी जो भी मेहनत करेगा, क्योंकि सक्सेस का कोई शॉर्टकट तो नहीं होता है, ओके। तो मेहनत करो जितनी भी कर सकते हो आप, ओके। तो ये थे हमारा जो साइकोलॉजी के नोट्स हैं, फिर केमिस्ट्री के नोट्स हैं, फिजिक्स के नोट्स हैं, और इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर मैंने अभी स्टार्ट ही किया है, उसको भी इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। ओके, तो मैं अपनी तरफ से इतना ज़्यादा एफर्ट लगाता हूँ कि मुझे लगता है कि जो चीज़ें मुझे खुद के लिए टफ़ लगती है ना, तो मैं उसको उसी लेवल पे तैयार करता हूँ, क्योंकि जो मुझे टफ़ लग रहा है शायद जो मेरे जैसे और भी लोग हैं उनको भी टफ़ लगेगा, तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही नोट्स बनाता हूँ और उसको उसी ज़रा समझाने का ट्राई भी करता हूँ। ओके, अब आप देख रहे हो मेरे ये इंग्लिश के नोट्स हैं, ये मैंने इंग्लिश ग्रामर के कुछ नोट्स बनाए। अगर आपने मेरी वीडियोस देखी होगी तो आपको वहीं से आइडिया हो जाएगा कि मैं एफर्ट लगाता हूँ या नहीं लगाता हूँ। अब मुझे नहीं पता कि मैं, मेरी टीचिंग आपको किस तरह की लगती है, इफ़ेक्टिव लगती है नहीं लगती है, बट मैं फिर भी अपना जो 200% है ना वो देने की ट्राई करता हूँ। जितने भी रिसोर्सेज मेरे पास हैं मैं उन सभी को अच्छे से यूटिलाइज़ करने की पूरी ट्राई करता हूँ और जितना हो सके उतना आप सभी के लिए अच्छा कंटेंट लाने की ट्राई करता रहता हूँ। जैसा आपको पता है कि मैं भी अपनी यूपीएससी और टीजीटी कमीशन की तैयारी कर रहा हूँ, तो मैं अपने डेली रूटीन में से समय निकालता हूँ अपने चैनल के लिए, ताकि ऐसा नहीं है कि मैं भी सेल्फिश होकर बैठ जाऊँ कि मैं सिर्फ अपने बारे में ही सोचता रहूँ और, और लोगों के बारे में नहीं सोचूँ। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो नॉलेज है वो शेयर करनी चाहिए। नॉलेज को अपने पास स्टोर करके तो नहीं रख सकते कि हमने इसको अपने पास छुपा के रख लिया, क्यों ऐसा तो नहीं है ना, नॉलेज तो शेयर करनी चाहिए। अब जितनी चीज़ें मैंने यूट्यूब पे आकर सीखी है ना, जितना मैंने आप लोगों को टॉपिक्स क्लियर करवाए, तो मेरे वो खुद के लिए भी बेनिफिट रहा है, क्योंकि मेरे खुद के जो डाउट्स हैं वो भी क्लियर हुए हैं। जैसे मैथमेटिक्स के हो गए, फिजिक्स होगी, केमिस्ट्री होगी, साइकोलॉजी होगी, जनरल नॉलेज होगी, हिंदी ग्रामर होगी, इंग्लिश ग्रामर होगी, ठीक है, जितने भी चीज़ें हैं, क्योंकि मैं आपको सिखा रहा हूँ तो मेरे भी वो टॉपिक रिवाइज़ हो रहे हैं। ओके, और इसी के साथ मैंने जो हिंदी ग्रामर है, इंग्लिश ग्रामर है, उनके हैंड रिटन नोट है, ठीक है, जो मैंने खुद बनाए और उनके पीडीएफ भी मैंने बना के रखे हैं, तो वो पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड करवाता हूँ। जो लोग मुझे मैसेज करते हैं या टेक्स्ट करते हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं मुझसे पीडीएफ परचेज़ करने में, वो लोग मुझे मैसेज करते हैं। और मैंने जो प्राइस है वो भी इतना ज़्यादा नहीं रखा है जो सब लोग अफोर्ड कर सकते हैं। और जो हिंदी ग्रामर के पीडीएफ है ना, इतने इजी पीडीएफ है, क्लियर पीडीएफ है कि आपको एक भी वर्ड एक्स्ट्रा लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ प्रिंट आउट कराने और आपका जो एक सब्जेक्ट है वो एक एरिया वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो आप सभी के लिए जो मेरी एक एडवाइस है वो ये है कि किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, तो पूरे मन से करो, अच्छे मन से करो और रूटीन बनाओ अपना, कंसिस्टेंट रहो, जितना हो सके खुद को टाइम दो, अपनी हेल्थ की ओर टाइम दो, प्रॉपर अपनी नींद लो। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप 18 से 20 घंटे पढ़ो, अगर आप डेली 3 घंटे भी पढ़ रहे हो बहुत है, बट आपको डेली 3 घंटे फिर निकालने पड़ेंगे, ठीक है। अभी आपने मेरे ये नोट्स देख ही लिए हैं किस तरह से बना रखी है मैंने, ओके। तो मैं क्वेश्चन वगैरह भी सॉल्व खुद ही करता रहता हूँ जहाँ भी मुझे डाउट लगता है। और आपको बुक भी दिखाई दे रही होगी पीछे, एनडी और एनडीए की बुक दिखाई दे रही है, वो बहुत पहले की बुक है, मैंने 2012 में मैंने ली थी कभी, ठीक है। ये दिखा आपको, संघर्षी जीवन है, तो स्ट्रगल इज़ लाइफ, ओके। तो ये हमारे हथियार, इतने सारे पेन, और जो पेन ख़त्म हो गए वो तो मैंने आपको दिखाया नहीं है, इतने सारे पेन हैं क्या बताऊँ आपको। और अब आपको दिखाता हूँ मैं अपनी बुक्स। अब ये देखो टैट की बुक आपको दिखाई दे रही है, नॉन मेडिकल का स्टूडेंट हूँ तो H P TET non medical, okay. और इतनी सारी बुक्स है आप गिन नहीं पाओगे, बीएड की बुक्स भी है इसमें, और बहुत सारी किताबें हैं मेरे पास। आपको यहाँ पे भी दिखाता हूँ, यहाँ पे भी थोड़ी सी किताबें रखी हुई है, थोड़ा सा टेबल के ऊपर सामान भी है, कुछ कॉपीज़ भी हैं पुरानी रखी हुई, और आपको दिखाई दे रही है। study material की मेरे पास कमी नहीं है, बिल्कुल कमी नहीं है, बस वो है कि थोड़ा टाइम मैनेजमेंट का रहता है, बिकॉज खुद के लिए भी टाइम निकालना पड़ता है। और मेरे ये मेरा कंप्यूटर है, ठीक है, और बिकॉज लाइट नहीं है तो फ्लैश लाइट से ये video बना रहा हूँ मैं आपको। और ये है मेरा बोर्ड जहाँ पे मैं अपनी वीडियोस बनाता हूँ। यहाँ पे मैंने स्टार क्रिएशन मैथ्स जो मेरे यूट्यूब का नेम है वो लगाया। ये रोहित शर्मा है, मेरे फेवरेट क्रिकेटर। ये है हमारा वर्ल्ड का मैप, ये है इंडिया का मैप, ठीक है। और इसके ऊपर ये देखो केमिस्ट्री के कुछ इक्वेशंस लिख रखी है, और यहाँ पे कुछ और फार्मूलाज है। ये हमारा इंडिया का मैप है, और ये मैंने स्क्वेयर्स लिख रखे हैं, और इसके नीचे हैं क्यूब्स, और यहाँ पर कुछ नोट्स जो मैंने बना रखे हैं, उनके छोटे छोटे जो स्ट्रिप्स काट के मैंने रखे हुए हैं, इनको वॉल के ऊपर मैंने पेस्ट कर रखा है इस तरह से, ठीक है। और ये देखो शीलम परम भूषणम, और ये है मेरा motto, sacrifice everything if you want to achieve your goals. फिर से यहाँ पे मैप, फिर एक और मैप, फिर ये पीरियोडिक टेबल। मेरे रूम में आपको ऐसी चीज़ें मिलेगी, मैप्स, नोट्स, किताबें, chalk, duster, board, pen, pencil, यही सब मिलेगा और कुछ नहीं है। ये देखो, मैंने कमरे का कोई भी जो हिस्सा है वो छोड़ नहीं रखा है, मैंने सारी जगह कुछ ना कुछ चिपका के रखा हुआ है। फिर भी लोग पता नहीं मुझे सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं। मैं सबकी हेल्प करने के लिए मैंने YouTube channel स्टार्ट किया है और इतना ज़्यादा एफर्ट कर रहा हूँ। अभी तक मेरे चैनल पे 1100 से ज़्यादा मैं वीडियोस डाल चुका हूँ, फिर भी नहीं मेरा जो watch time वो कंप्लीट हो रहा है। मैं इतना ज़्यादा एफर्ट लगा रहा हूँ, फिर भी कई बार ऐसा लगता है कि शायद मुझे पढ़ाना ही नहीं आता है। ये मुझे बीएड में प्राइज़ मिले थे। मुझे लाइफ में जो लास्ट प्राइज़ मिला था वो 2012 में मिला था शायद, प्लस टू के टाइम। उसके बाद मुझे बीएड में जाके प्राइज़ मिला था, ठीक है। और मेरे पास खुद का टेबल नहीं है, ठीक है, स्टडी टेबल नहीं है, तो तो मैं ऐसे ही बॉक्स के ऊपर अपने सारे नोट्स वगैरह बनाता रहता हूँ। ये ये मेरी लाइफ, ये एक aspirant की लाइफ। अगर आपको ये video अच्छी लगी तो उसको like और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।